Welcome back to my channel. मैं हूं श्रद्धा एक नए वीडियो के साथ। तो आज की वीडियो में लेके आई हूं करवा लुक बुक। यहाँ पर मैं फाइव से सिक्स सिंपल, एलिगेंट और प्रैक्टिकल लुक शेयर करूँगी। मैं जितने भी लुक शेयर करूँगी सब के सब आप बहुत ही ईजिली कैरी कर सकते हैं और सब अंडर बजट होंगे। तो यहाँ पर मैं आप लोगों के साथ सूट और साड़ी दोनों के ऑप्शन शेयर करूँगी, क्योंकि मैं दोनों पहनती हूँ, इसलिए मैं दोनों के ऑप्शन शेयर करूँगी। और अगर आपको वीडियो पसंद आएगा तो वीडियो को लाइक करना ना भूलें, साथ ही मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। तो ज़्यादा बातें ना करते हुए, इंट्रो को ज़्यादा बड़ा ना करते हुए स्टार्ट करते हैं आज का वीडियो। और एक रिक्वेस्ट है आप लोगों से, आपको आप अपना फेवरेट लुक कमेंट में ज़रूर बताएं कि आपको कौन सा लुक सबसे ज़्यादा अच्छा लगा। और अगर वीडियो पसंद आएगा तो लाइक कर देना, अपने फ्रेंड्स और फैमिली के साथ शेयर कर देना। तो यहाँ पर मैंने एकदम सिंपल से लुक से स्टार्ट किया है। तो यहाँ पर मैंने एकदम plain simple chiffon kind of sari पहनी है। सिफॉन तो ये नहीं है, कुछ अलग ही फैब्रिक है, काफ़ी साइनी साइनी सा। तो एकदम प्लेन ऐसे बहुत हैवी साड़ी पहनना नहीं पसंद या बहुत हैवी साड़ी में इन्वेस्ट करना नहीं पसंद, आप कम साड़ियाँ पहनते हैं तब के लिए लुक आप बहुत ही अच्छा रहेगा। काफ़ी स्टाइलिश सा लुक ऐसी साड़ियों में भी आता है। तो आप एक सिंपल सी साड़ी और उसके साथ थोड़ा हैवी सा या वर्क वाला ब्लाउज़ पहन सकती हैं, थोड़ा डिज़ाइनर सा, तो ऐसा लुक भी काफ़ी अच्छा लगता है, थोड़ा गर्लिश सा लगता है और आप अच्छे से उन्हें यूज़ कर सकती हैं। ज़्यादा हैवी साड़ी ले लें तो बाद में यूज़ नहीं होती। यहाँ पे बढ़ते हैं वीडियो के नेक्स्ट लुक पे, जो कि करवा के हिसाब से बेस्टम बेस्ट लुक है। इसको देख के ही आपको करवा वाली फुल वाइब आएगी। तो यहाँ पर मैंने रेड कलर की, एकदम खिलता रेड कलर की सिल्क साड़ी पहनी है, जो कि बहुत ही क्लासी लग रही है, बहुत ही सुंदर लग रही है। तो आप इस तरह की एक सिल्क साड़ी ले सकते हैं, ज़रूरी नहीं है कि रेड लें, आप दूसरे कलर में भी जा सकते हैं और ऐसे सिंपल सा लुक आप ट्राई कर सकते हैं। मतलब है, मैंने कुछ भी इसमें मेकअप या ऐसा कुछ बहुत एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी नहीं किया है, फिर भी बहुत अच्छा लग रहा है क्योंकि रेड कलर होता ही इतना अच्छा है। इसके बाद बढ़ते हैं नेक्स्ट लुक में, जिसमें मैंने एक सिल्क कुर्ता सेट पहना हुआ है, जिसका कुर्ता सेट का जो कलर है बहुत ही ब्यूटीफुल है, एक मजेंडा कलर काइंड ऑफ है, तो बहुत ही सुंदर है। तो अगर आप साड़ी में नहीं जाना चाहती तो आप सूट में सिल्क वगैरह में जाएं। सिल्क वगैरह ऑटोमेटिक आपको फेस्टिव वाइब देता है और काफ़ी सुंदर लगता है। तो इस तरह का एक कुर्ता सेट पहन सकते हैं, क्लासी सा, एलिगेंट सा, सिंपल सा। और आप इसके साथ दुपट्टा आया हुआ है बेबी पिंक कलर का, जो कि बहुत ही अच्छे से जा रहा है। तो आपको ये सब लुक कैसे लगे ये कमेंट ज़रूर करें। नेक्स्ट लुक में अगेन मैंने एक सूट पहना हुआ है, जो कि अगेन बहुत ही बहुत ही सुंदर कलर का है और ये बांधनी प्रिंट में है, बांधनी सूट ही, जयपुरी सूट ही है, प्रॉपर जयपुरी सिल्क का।
बहुत ही अच्छा सूट है। तो आप इस तरह का अगर आप हरियाणा पंजाब में रहते हैं जहाँ पर सूट को प्रेफर किया जाता है तो आप इस तरह का सूट पहन सकती हैं। तो इस तरह के सूट भी फेस्टिवल का करवा के लिए काफ़ी बेस्ट ऑप्शन है। अगर आप हैवी ऐसे साड़ियों में नहीं जाना चाहती है, आप साड़ी में कंफर्टेबल नहीं होती, सूट ही प्रेफर करती हैं, मोस्टली सूट ही पहनती है, तो आप इस तरह का हैवी सूट पहन सकती हैं जो इस करवाचौथ काफ़ी सुंदर लगेगा। ये बांधनी प्रिंट बहुत ही पुराना पैटर्न है, कोई लेटेस्ट पैटर्न नहीं है, बट ये ऐसा पैटर्न है जो कभी आउट ऑफ fashion नहीं होता। आप अपने बचपन में भी देखी होंगी कि बांधनी प्रिंट की साड़ियाँ चलती थी, अभी भी चलती हैं। सेम विथ suits, सूट पहले भी बांधनी प्रिंट के चलते थे, अभी भी बांधनी प्रिंट के चलते हैं।
सूट इतना हैवी है तो बस मैंने इयररिंग ही पहनी है, अलग से कोई ज्वेलरी वगैरह और नहीं पहनी।
तो भाई साहब इस सूट का कलर तो ना इतना मस्त लग रहा है, इतना मस्त लग रहा है, तो आप करवा में ऐसा कुछ ज़रूर ट्राई कर सकती हैं। बढ़ते हैं नेक्स्ट लुक पे। यहाँ पर मैंने एक ग्रीन कलर की सिल्क साड़ी पहनी हुई है, जिसके साथ मैंने ज्वेलरी वगैरह भी मैचिंग पहनी हुई है। तो इस तरह का भी आप सिल्क साड़ी पहन सकते हैं। यहाँ पर मैंने पिनअप वगैरह करके पहनी है। इसके पहले जो साड़ी पहनी थी मैंने ओपन पल्ले में पहनी थी, तो आप इस तरह पिनअप करके अगर कंफर्टेबल रहते हैं, ओपन पल्ले में नहीं मैनेज कर पाते तो इस तरह पिनअप करके पहन लें।
करवा वगैरह में बैंगल्स, ज्वेलरी ये सब बहुत अच्छी लगती है। मैं तो जब अपने ससुराल में रहती हूँ तो मोस्टली हंड्रेड परसेंट मैं अपनी रियल ज्वेलरी पहनती हूँ। तो अगर आप अपनी रियल ज्वेलरी पहनना पसंद करते हैं तो आप वो पहन सकते हैं, अदरवाइज़ इस तरह के आप मैचिंग सेट वगैरह भी ले सकते हैं, वो भी काफ़ी अच्छा लगता है।
यहाँ पर नेक्स्ट लुक है। अगर आप करवा में लहंगा वगैरह पहनना चाहती हैं तो और बहुत हैवी में नहीं जाना चाहती तो आप इस तरह के बनारसी लहंगे ले सकती हैं। यहाँ पर मेरा ये तीनों चीज़ अलग-अलग लिया गया है। ये दुपट्टा अलग बनारसी लिया गया है, ये लहंगा अलग लिया गया है, स्कर्ट काइंड ऑफ लहंगा है, और साथ में मैंने रेडीमेड स्टिच बोट नेक का ब्लाउज़ पहना है। बोट नेक में मुझे थोड़ा कंफर्टेबल होता है, अदरवाइज़ फिर ऐसा लगता है कि सामने अच्छे से पल्लू लिया जाए। तो मैंने दुपट्टे को साइड किया है और हल्का सा मेकअप किया है। तो आप इस तरह का भी लुक करवा के लिए ट्राई कर सकते हैं, काफ़ी बेस्ट ऑप्शन है अगर आप लहंगा पहनना सोच क्या सोच रही हैं तो।
तो फ्रेंड्स ये था आज का वीडियो, कैसा लगा आपको? अगर आप पसंद आया तो लाइक करें, शेयर करें और कमेंट ज़रूर करें। कमेंट करना ना भूलें, इट्स अ रिक्वेस्ट कि आप कमेंट करके बताएँ कौन सा लुक अच्छा लगा। मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में कुछ नए आइडियाज़ के साथ, कुछ नए टॉपिक के साथ, कुछ नए एक्सप्लोर के साथ। तब तक के लिए बाय बाय, और मुझे सब्सक्राइब ज़रूर कर लें इस तरह के सिंपल रियल प्रैक्टिकल वीडियो देखने के लिए। मैं बहुत ही जल्द दिवाली लुक बुक भी लेके आऊँगी, तो सब्सक्राइब ज़रूर कर लें। Bye bye, take care, keep smiling.